Hello dosto, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। आज हम बात करने वाले हैं जो sampark app में नई चीज़ आ गई है कि अब samagr id से हितग्राहियों के पंजीकरण करना है, तो वो किस तरह से करेंगे। इसके लिए चलिए हम sampark app पर चलते हैं और sampark app को ओपन कर लेते हैं। ये हमारा sampark app ओपन हो गया है। इसके बाद यहाँ पे बहुत से ऑप्शन है, पर हमें aanganbadi प्रबंधन पर जाना है। aanganbadi प्रबंधन पर हम जाएंगे और यहाँ पर जाकर हम देखेंगे कि किन किन हितग्राहियों को हमें पंजीकरण करना है samagr id से। तो इसे टच कर कर ओपन कर लेते हैं। इस तरह से आपको छह ऑप्शन नजर आएंगे, लेकिन यहाँ पर पहला हितग्राही पंजीयन ही काम कर रहा है, बाकी बाद में ये ओपन होंगे। यहाँ छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे हैं, गर्भवती है, धात्री है, इन सब का samagr id से पंजीयन करना है। तो छः माह से छः वर्ष के बच्चों को हमने ओपन किया है और ये देखिए हमने यहाँ पर कुछ एक सत्रह बच्चों को अभी फीड कर दिया है और इसी तरह से हमें बच्चों को फीड करते चलना है। तो देख लेते हैं कि किस तरह से हमें नया बच्चा फीड करना है। तो यहाँ पे सबसे नीचे पे आप ऑप्शन देख रहे हैं नया बच्चा जोड़ें। तो ये नया बच्चा किस तरह से जोड़ना है ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले इस ऑप्शन को टच कर लेंगे और इसे ओपन कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे ओपन कर लेंगे। यहाँ पर हम सब बच्चे की samagr id डालेंगे और ये जो छोटा सा तीर का निशान है उसे टच कर लेंगे और यहाँ पर देखिए ओपन कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर, तो इस तीर के निशान को टच करके ये देखिए रितिका मेहरा है और ये जन्म तिथि बच्ची है, इंग्लिश और हिंदी में नाम है, ऊपर samagr id है और यहाँ पर जन्म तिथि दी है, यहाँ माता पिता के नाम दिए हैं। तो इनमें से किसी भी चीज़ को अगर हम बदलना चाहें तो हम नहीं बदल सकते। जो चीज़ें उनकी samagr id में फीड होंगी वही दिखाई देंगी। तो आप चाहें कि अगर जन्म तिथि बदल लें या माता पिता के नाम या कुछ बदल लें तो आप बिल्कुल नहीं बदल पाएंगे यहाँ पर। और यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको फीड करना है तो आप कर सकते हैं और नहीं करना तो आप नहीं कर सकते। देखिए ये बच्चे की उम्र छः वर्ष से ज़्यादा हो गई है तो ये बच्चा यहाँ पर सेव नहीं हो सकता है, तो इसे हम छोड़ देते हैं और दूसरे बच्चे की तरफ देखते हैं जो हमारे छः साल के अंदर के बच्चे हैं। तो यहाँ पर देखिए आगे चलते हैं और यहाँ पर फिर से हम एक samagr id डाल देते हैं बच्चे की और यहाँ पर तीर के निशान को टच करके आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर पूरी जानकारी ओपन हो गई है। ये samagr id में जो बच्चे के फीड है, जो माता-पिता की samagr id होती है, जो परिवार की आईडी, उसमें जो बच्चे की जानकारी फीड है, जो माता-पिता फीड है, वही यहाँ पर दिखाई देंगे। अगर वहाँ पर गलत है तो यहाँ भी गलत दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पे नहीं सुधरेगा, वो आपको samagr id में जाकर सुधरवाना पड़ेगा, तब दिखाई देगा। तो देखिए ये बच्चा हमारी ये यहाँ पे हो गया है। मोबाइल नंबर ज़रूरी नहीं डालने। अब यहाँ सुरक्षित कर देते हैं। देखिए डाटा सफलतापूर्वक सुरक्षित कर लिया गया है। तो हमारी यहाँ पे सृष्टि जाटव नाम की बच्ची को हमने फीड किया था और ये देखिए यहाँ पे हो गया है। यहाँ दो ऑप्शन है, एक हरे में सुधार है और एक डिलीट है। अगर गलत बच्चा आपसे फीड हो गया है तो आप उसे डिलीट कर सकते हैं और हरे ऑप्शन पर जाकर आप उसे सुधार भी सकते हैं।
तो यहाँ पर देख लेते हैं, अगर हरे ऑप्शन में आप अगर जाएँगे आप तो ज़्यादा से ज़्यादा मोबाइल नंबर ही फीड कर पाएंगे, बाकी और कुछ चीज़ें यहाँ पर नहीं सुधरेंगी। तो इस तरह से हमने यहाँ पर बच्चों को फीड कर लिया है और देख सकते हैं आप लोग यहाँ बैक वाली छोटा सा तीर का निशान जो ऊपर है इससे भी बैक हो सकते हैं और मोबाइल से भी। ये देखिए हम बैक आ गए। यहाँ पे हम गर्भवती की जानकारी भरेंगे तो यहाँ पर गर्भवती का samagr id डालेंगे और फिर ये तीर के निशान को टच करके गर्भवती को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर देखिए तो यहाँ से हम गर्भवती को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर देखिए सारी जानकारी आ गई है गर्भवती। ये पूजा मेहरा नाम की हमारी गर्भवती फीमेल जन्मतिथि आ गई है। यहाँ पर पति का नाम हमें डालना पड़ेगा, ये अपने आप नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम पति का नाम डाल देते हैं विजय मेहरा। तो ये देखिए इस तरह से पति का नाम डाल देंगे हम। आप छोटे बड़े अल्फ़ाबेट जैसे डालना चाहते हैं वहाँ पे फीड हो जाएगा ये। और मोबाइल नंबर चाहें तो डालें और नहीं भी है तो फीड अभी सुरक्षित हो जाएगा हमारा। महिला कितने माह की गर्भवती है तो आठ माह की, जीरो आठ करेंगे तो नहीं होगा क्योंकि एक ही डिजिट यहाँ पर हम डाल सकते हैं, एक ही नंबर, तो आठ महीने की गर्भवती है। क्या यह महिला पहली बार गर्भवती है तो नहीं है, पहली बार नहीं है तो नहीं के बिंदु को टच कर देंगे। क्या पहले गर्भपात हुआ है तो नहीं हुआ है तो नहीं कर देंगे। और यहाँ पर जो है अंतिम माहवारी की दिनांक जो हमारी एलएमपी होती है, तो इस तरह से जब उस खंड को हम टच करेंगे तो कैलेंडर ओपन होगा, आगे पीछे होके आप एलएमपी डेट को डाल देना और सुरक्षित कर देना। इसके बाद यहाँ देखिए हमारी पूजा मेहरा जुड़ चुकी है गर्भवती। इसके बाद दूसरी गर्भवती हम यहाँ पे डालेंगे, तो दूसरी गर्भवती की samagr id हम ले लेंगे यहाँ पर और यहाँ पर samagr id को हम डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से samagr id हमने डाली और यहाँ पर है ये प्रभा मिश्रा। तो ये देखिए ये सारी चीज़ें तो हम नहीं बदल सकते कि फ़ीमेल है वो और जन्म तिथि वगैरह ये सब नहीं बदल पाएंगे, लेकिन पति का नाम यहाँ पे कृष्ण कुमार मिश्रा है तो हम यहाँ पे ये डाल देते हैं। और इसके बाद नीचे चलते हैं, नीचे ऑप्शन पे देखते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पर कितने माह की गर्भवती है गर्भवती महिला, तो वो डाल देंगे हम यहाँ पे जितने माह की है वो। तो ये पाँच माह की गर्भवती है तो वो लिख देंगे। क्या महिला पहली बार गर्भावस्था है महिला की, तो नहीं, ये पहली वाली नहीं है तो नहीं बिंदु कर देंगे। अगर पहली वाली हो तो हाँ को टच कर लेना आप। क्या पहले गर्भपात हुआ है तो नहीं हुआ है। इसके बाद जो हमारी एलएमपी डेट के लिए फिर से कैलेंडर ओपन हो गया उस खंड को, तो ये जो छोटे से तीर के निशान कैलेंडर पे हैं तो उससे आप जाके यहाँ पर सेव कर सकते हैं और तारीख को चुन सकते हैं महीना चेंज करके। तो यहाँ पर ये है सात मई की है। और ये देखिए थोड़ा उल्टा दिखाई देता है हमारे को, पहले वर्ष नज़र आता है, फिर महीना नज़र आता है, फिर तारीख नज़र आती है। तो इससे आप घबराइएगा नहीं। और इसके बाद हम इसे सुरक्षित कर देंगे। ये हमारी दूसरी गर्भवती प्रभा मिश्रा भी हमारी सेव हो चुकी है। और वही दो ऑप्शन है यहाँ पर सुधार और डिलीट के लिए। तो जो आप सुधारना चाहें, अगर आपसे गलती से पति का नाम और जो चीज़ें हमने फीड की हैं उन्हीं को सुधार सकते हैं, तो आप सुधार लेंगे उसे अगर सुधारना चाहें तो। इसी तरह से अब हम धात्री महिला पे चलते हैं। तो धात्री महिला पर जाएंगे और वहाँ पर samagr id को डालेंगे धात्री महिला की।
तो यहाँ पर धात्री महिला की samagr id को हम डाल देते हैं और डालकर हम यहाँ देखते हैं कि हमारी अनीता ठाकुर नाम की गर्भवती महिला, धात्री महिला सॉरी, वो खुल चुकी है। अब यहाँ पर पति का नाम हम डाल देंगे, प्रशांत ठाकुर है पति का नाम, तो वो डाल देंगे यहाँ पर। यहाँ पर प्रसव की तारीख डाल देंगे, क्योंकि अब धात्री महिला है तो प्रसव हो चुका है, तो यहाँ पे प्रसव की तारीख के लिए भी जब खंड को टच करेंगे तो कैलेंडर ओपन होगा और यहाँ से हम उसके प्रसव की तारीख डाल देंगे। तो यहाँ प्रसव की तारीख आप डाल दें जितनी तारीख हो। ये कैलेंडर ओपन करके इस तरह से हमें डाल देनी है। ये यहाँ पर भी वर्ष पहले नज़र आएगा, महीना बाद में, और फिर तारीख दिखाई देगी। नवजात शिशु बालिका थी तो बालिका के बिंदु को टच कर देंगे। शिशु का नाम जो हो वो लिख दें आप यहाँ पर। अगर मान लीजिए कि बच्चे का नाम अभी नामकरण नहीं हुआ है और नहीं लिखा है तो जो भी उसे घर में बोल रहे हैं वो आप यहाँ डाल सकते हैं और उसके बाद उसे वापस सुधार वाली उसमें जाकर सुधार भी सकते हैं। प्रसव का स्थान क्या था तो वो डाल सकते हैं। शासकीय अस्पताल में हुआ था प्रसव तो शासकीय अस्पताल डाल देंगे हम, उस बिंदु को टच कर देंगे तो वो हो जाएगा। जन्म के समय वजन कितना था तो बच्चे का यहाँ पे दो किलो पाँच सौ ग्राम वजन था, तो दो किलो पाँच सौ ग्राम वजन को हम सेव कर देंगे। और जन्म के समय की ऊंचाई, तो ये आप सबको एमसीपी कार्ड में मिल जाएगा कि जन्म के समय की ऊंचाई क्या है थी। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि जन्म के समय ऊंचाई क्या थी, 45 सेंटीमीटर थी, वो डाल देंगे और उस ऑप्शन को सुरक्षित कर देंगे। देखिए बहुत ही आसान है samagr id से हितग्राहियों का पंजीयन करना, तो आप इस video को देख के आसानी से समझ जाएंगे और आई थिंक मुझे लग रहा है कि आप लोग करने लगे होंगे। इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियोस को, ताकि हमारी कार्यकर्ता बहनों की मदद हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोग सब्सक्राइब करें। और अगर आप लोगों को कुछ सवाल पूछने हैं तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं, उन सारे सवालों का हम जवाब देंगे, आपकी सारी समस्याओं का समाधान देंगे और जिस भी टॉपिक पे आप video चाहते हैं तो वो भी हम आपको बनाएंगे। सभी इसी सभी चीज़ों के लिए आप लोगों को like, share and thank you.